तो जैशिराम दोस्तों आज की वीडियो में आपका बहुत सा आगात है आज हम समझेगे कौशन नंबर 3 कौशन नंबर 4 हमारे सब्ग्रूप चैप्टर का तो आई होप आपको पूरी वीडियो अच्छे समझ में आ जाएगी ठीक है कौशन नंबर 3 में क्या बोला है है इन्टर सेक्षन आफ टो सब्गूरूफ का जो इंटरसेक्शन होगा लेट lar H & K Bof िöब घूब सब्गूरूप ये हमाल पास घिवन है ठीक है ना यह माँ पास मौशलह गेवन प्रूफ क्या करना है कि भई कि एच इंट्रसेक्शन के जो है यह भी हमार पास एक सब ग्रूप होगा तो बेसिकली कॉशन हम सॉल्व करना कहां से स्टार्ट करते हैं जो हमार पास गिवन चीज़ दी होती है गिवन हमार पास क्या है गिवन हमार पास एच और के हमार पास क्या है सब ग्रूप एच क्या है subgroup, k क्या है subgroup अब इस given statement से हम इस question को कैसे solve करेंगे, ध्यान से देखना ठीक है, हर question की सुरुवात कहां से होगी, उसके given statement से जो हमार पास given है अब यह हमार पास एक subgroup है ठीक है, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ कि let a, b belongs to h, दो element इसमें से ले लिए, तो अगर दो element मैं किसी subgroup में से लेता हूँ तो इसमें हमार पास closure भी लगेगी इन दोनों का inverse भी इसमें होगा, है न तो मैं कह सकता हूँ कि भाई या अगर a हमार पास h में belong करता है तो a का inverse b h में belong करेगा b h में belong करता है तो b का inverse बिलाउं करेगा और में क्लोजर भी लगीगी यहां पर आइडेंटिटी भी होगी तो मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या कि वही ए और बी का इंवर्स यह जो दो न भी का इंवर्स इन डो to do में लेगा हो दिखार है यह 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 में बोल सकते हैं यह में बॉसकते अब्सकाओ मतलब यह जो एब का inverse है यह हमार पास दोनों में आ रहा है है h में भी आ रहा है । मतलब अगर हम h और k की intersection करेंगे तो यह हमार पास common elements में से होगा मतलब हम इसको लिख सकते है h intersection k तो अगर हमारे पास belongs आगा belongs तो यह हमार पास subgroup की definition होती है किसी भी इसी subset को जब हमें subgroup प्रूव करना होता है, तो उस subset में से दो elements लेने होते हैं, और इस तरीकी से प्रूव करना होता है कि A और B का inverse भी उसी subset में हमारे पास आ जाए, तो यहां पे तो आ गया, कि A B का inverse यहां से बिलॉंग करता है, इसका मतलब क्या हुआ, यह हमारे पास क्या ह हो एक सब गुरुप हुआ वही चीज मैंने यहां पर लिखी है ठीक है न अब हम करते हैं कॉशन नंबर फोर तो कॉशन नंबर फोर क्या बोल रहा है दा यूनियन ऑफ टू सब गुरुप सब गुरुप इस सब गुरुप इफ एंड ओनली वन इस कंटे इंड अनगर यह बोल पास सब गुरुप होगा इफ और यह बाद ऑनली इफ वन इस confess मतलब एक अगर को करिये गाए और कभर हमार पास अच मैं असमझा सज़ता हूँ दो सब्रयू友 है एच है के ना इनका जो यूनियन होगा वह हमार पास सब subgroup होगा जब यह जब एक दूसरे में करते होAyच लिढ करता हूं करता हूं किarias certainly करते लृफट में यहां यहां पास क्या दिया है कि हमार पास सब subgroup है let h union k subgroup को इसको हमने क्या ले लिए अब हमें to prove क्या करना है कि h contained in k and k contained in h यह हमारे पास prove करना है कि तो इस चीज़ को हम कैसे prove करते हैं ध्यान से देखना आगे हमाले question में भी same Method लगैर अप्लाये होगा मतलब सेम ah format for follow go doна ठीक है न प्रूफ को करते हैं ज्यानध को देखो basically हमारा पास क्या है हमें क्या पूफ करना sounds हमार पास के में contain करता है और के हैज में contain करता है यह हमें प्रूफ करना कि इफ पॉसिबल है को इस पॉसिबल लेट h जो है k में contain नहीं करता and k भी h में contain नहीं करता अगर ऐसा है तो हम देखते क्या होगा जब हम इसको लेके solve करेगे न तो हमारे पास contradiction आएगी तो हम कह सकते कि जो हमने statement ली थी वो गलत है right statement कौनसी है वो है ये वाली ठीक है तो हम क्या बोल रहे हैं h हमारे पास k में contain नहीं करता और k h में contain नहीं करता इसका मतलब क्या हुआ अगर हमारे पास कोई a element हमारे पास h में belong करता है तो वो बिल्कुल भी k में belong नहीं करेगा then वो जो a element है कभी भी हमारे पास k में contain नहीं करेगा और अगर हमारे पास b type का element है जो कि K में belong करता है then वो हमार पास B जो है वो कभी भी हमार पास H में contain नहीं करेगा यह हमार पास given type का हमार पास है यह हमार पास given की तरह काम करेगा यह जो A और B दोनों element है यह A और B यह हमार पास belong करेंगे H union K में ठीक है न? इस बात मनलों यह H है दोनों elements होंगे ठीक है तो गीवन हमार पास क्या था ध्यान से देखो गीवन हमार पास क्या था कि हमार पास क्या है एक सब ग्रूप है मतलब यह हमार पास क्या है एक सब ग्रूप है अगर सब गुरूप है मतलब एक खुद में अपने आप एक गुरूप है तो गुरूप के दो elements होते हैं ना तो उनमें closure भी लगती है दोनों element का inverse भी होता है तो हमें कह सकता हूँ कि A B का inverse भी हमार पास H union K में belong करेगा ठीक है ये एक element है जो की belong कर रहा है H union K में तो या तो ये H में होगा या तो ये K में होगा समझ मैं आई बात तो हमें कह सकता हूँ कि या तो या तो आईदर आईदर A B का inverse हमार पास H में belong करेगा और या तो A B का inverse हमारे पास किसमें belong करेगा? K में belong करेगा अब ध्यान से देखो यहां पर हमारे पास H में B contain नहीं करता और K में A contain नहीं करता H में क्या नहीं contain करता B तो मतलब हम अब यहां पर इस B को रहने देंगे इस A को काट देंगे तो A के inverse से मैं यहां पर multiply करवाया ठीक है अब देखो यह H क्या है सब ग्रूप है तो मतलब A का inverse में multiply करवा सकता हूं ठीक है तो यह हमारे पास बनगी identity B का inverse हमारे पास H में मिल गया हमें मिल गया कstellen B हमारे पास किसे में मिल गया हमें मिल गया वही राइट हैं हम देखते के जो हैं उसमें यह नहीं है तो हमरे और ही को मल्टिप्लाए करते हैं यह मरपकूद सकता हूं क्योंकि के हमार पास सब ग्रूप है तो सब ग्रूप में क्लोजर प्रॉपर्टी लगती है इसलिए मैंने बी को मल्टिप्लाइ किया है ठीक है ना तो एंटु में आइडेंटिटी बिलॉंग्स के तो हमार पास ए कहां से मिल गया के से हमार पास मिल गया जो कि हमार पास कॉंट्राडिक्शन होगी हमने तो बोला कि भई ए कभी भी हमार पास के में नहीं मिलेगा है ना और बी हमार पास कभी भी एच में नहीं मिलेगा यह तो कॉंट्राडिक्शन होगी तो हमने जो इस्टेट्मेंट ली थी इफ पॉसिबल लिये वाली कि h कभी भी k में contain नहीं करेगा और k कभी be w h में कंटेन नहीं करेगा यह हमार पस क्या होगी wrong हो गी ठीक है तो जो हमार पास solution निकला ओ क्या लिगला कि हेच till' करेगा करेगा k में और के वह कंटेन करेगा tec कि तुम्हारा पास necessary condition इस तरह से प्रूव होगी बात करें इसकी sufficient condition की sufficient condition sufficient condition sufficient condition में क्या हैगा let h contain करेगा k में and k contain करेगा हमारे पास h में दो हमें यह प्रूव करना है कि एच union के हमारे पास क्या होगा 서비 moyen p करना तो जो मादा टीवन होता है वहीं से हम लेकर चलते एक यह हमारे पास statement दीए ipad characters contain करेगा k में और k contain करेगा usma एच केंड़ करेगा वेच में यह सब बड़ा सार्स स्थ होगा उसमें हमार पर एच कुछ इस तरह का होगा है ना और इस वाली स्टेट्रिमेंट का क्या मतलब हुआ कि एच को यह सब बड़ा सा स्टेट हुआ उसमें हमारे पास यह के होगा तो H और K का यहाँ पर यूनियन होगा वो क्या होगा? K नहीं होगा H union K हमार पास क्या आएगा? K आएगा क्योंकि ये K बड़ा सेट है उसी तरह से यहाँ पर H union K हमार पास क्या आजाएगा? H आजाएगा Basically हमें क्या प्रूफ करना था? हमें प्रूफ करना था कि H union K हमार पास क्या है? एक सब ग्रूफ है देखो K क्या है? सब ग्रूफ है H क्या है? सब ग्रूफ है ये element जो भी है वो हमार पास सब ग्रूफ के बराबर आ रहा है मतलब ये क्या है? एक सब ग्रूफ है इस statement क्या बोल रही? basically, यह जो element है, वो क्या है, एक subgroup है, यह जो element है, वो क्या है, एक subgroup है, है न, statement prove कर लिए, तो हम कह सकते हैं, कि h union के, हमारे पास क्या होगा, एक subgroup होगा, इस तरह से हमारे पास sufficient condition भी आगी, और हमारे पास necessary condition भी आगी, ठीक है,